चोपडा नीट पीजी इंपरमेशनी यूटूब चैनल पर मैं हरसाई चोपडा आपका हरदिक स्वागत करता हूँ, मेरे प्यारे भावी डोक्टर्स आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि नीट पीजी की काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी, इसमें डिले क्यों हो रहा है, साती सात ये भी चर्चा करेंगे कि आपको अपने रेंक पर कोन सी ब्रांच में कोन सा कोलेज मिलेगा, तो इन दो टोपिक्स के बारे में बात कर हम तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि पीजी की काउंसलिंग कब से स्टार्ट होगी, तो पीजी की काउंसलिंग इस मेहने के थार्ड वीक में स्टार्ट होने की पोसिबिलिटी है, यानि कि 25 सिप्टेंबर के नियर बाई ये स्टार्ट होने की पोसिबिलिटी है, इसमें delay होने का reason यह है कि अभी seats update नहीं हुई है तो जैसे ही ये seat updates हो जाएंगी तो ये possibility लग रही है कि ये 25 September के nearby start होने की पूरी-पूरी possibility है और इसमें अभी जैसे ही seat update हो जाएंगी तो इसका schedule हो सकता है 20 September के nearby आ जाए 20 September के nearby इसका schedule आने की possibility है और 25 के nearby counselling start होने की possibility है अलाकि states के अभी form निकलना शुरू हो गए है और बाकी information platine काफी सारे states के पहले निकल चुके है बाकी अभी form किसी-किसी state के release हो रहे है और information platine भी release हो रहे है तो ये तो जानकारी थी counselling के बारे में कि counselling कब से start होगी अब सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि आपको आपकी rank पर कौन सा college मिलेगा कहां पर आपको college मिल सकता है कौन सी best branch मिल सकती है कितनी rank पर मिल सकती है और क्या marks पर मिल सकती है कौन सी category में तो ये जानने के लिए हमने आपके लिए book तयार की है और इस book की मदद से आप अपने counselling आसानी से करवा सकते हैं इसमें पहले मैं UG की book लिखते आ रहा था लेकिन इस साल से PG की book भी publish की है ये आपके लिए काफी फाइदे मन रहेंगी अगर आप PG में admission देख रहे हैं तो इससे आपको एक idea लग जाएगा कि आपको कौन सी branch best मिल सकती है कितनी rank पर कौन सी branch किस state में कौन सी college मिल सकती है क्योंकि अभी आपके पास में rank आ चुका है तो इसके लिए मैं आपको पूरा procedure समझा देता हूँ कि कैसे आपने check करना है और क्या-क्या facility इस book में available है मैं सोचता हूँ ये book आपके लिए काफी helpful रहेगी इसमें तो ये जो counseling guidance है इसमें All India Cota के बारे में समझा रखा है All India Cota के बारे में इसमें सब कुछ समझा रखा है All India Cota के साथ साथ Central University जैसे दिल्ली University है में समझाया है इसमें MD, MS, Diploma Courses, DNB Diploma इन सब के बारे में अच्छी तरह से समझाया है अब इसमें क्या-क्या समझाया है वो मैं आपको यहां पर briefly बता देता हूँ आपको कैसे-कैसे इससे फाइदा हो सकता है इसमें एक तो सबसे पहले काउंसलिंग के बारे में समझाया गया है कि आपको काउंसलिंग कैसे करवानी है कौन-कौन से काउंसलिंग होती है किस परकार से काउंसलिंग करवानी है इसमें previous year की marks versus rank दे रखी है कि कितनी marks पर कितनी rank थी तो ये previous year का इसमें data दे रखा है इसमें list दे रखी जो MCC द्वारा कौन-कौन से MDMS और Diploma course में admission करवाया जाता है इसके बारे में आपको जानकारी बहुत ही जरूरी है क्योंकि कौन-कौन से course हैं, कौन-कौन सी branch हैं जिनमें आपको admission मिल सकता है और MCC द्वारा इसकी कौन-कौन से branch में counseling करवाया जाती है, admission दिया जाता है ऐसे ही DNB course के लिए है list इसमें कि ये ये course DNB course हैं जो MCC द्वारा offer किये जाते हैं इसमें इसके बाद में All India Cota की seat matrix दी गई है MS, MD, Diploma और ये DNB के लिए भी seat matrix दी गई है State-wise bond detail दी गई है, STI fund दिया गया है, STI fund annual fees दी गई है All India Cota की, Central University की और DNB Cota की तो इस परकार से इसमें ये सारी चीज़ें दी गई है अब इसमें last cut-off दी गई है category-wise इससे आप ये idea लगा सकते हैं कि आपको कौन से state में last में कौन सा college मिल सकता है, किस category में ये एक list आपके लिए beneficial है यहाँ पर, इसके बाद हर एक branch की category-wise, college-wise, round-wise cut-off दे रखी है यहाँ पर, round-wise cut-off दे रखी है, जिससे आप idea लगा सकते हैं कि आपको इस category में, इस round में यहाँ पर admission मिल सकता है क्योंकि पिछली rank में और इस rank में seat मिलने पे same-sa ही procedure होगा, यानि कि ज्यादा difference नहीं आएगा तो इससे आप idea लगा सकते हैं कि आपको कहाँ admission मिल सकता है अब आप देख कैसे सकते हैं, ये क्या-क्या देख सकते हैं, ये मैं आपको बताऊँ अब देखो, यहाँ seat matrix दे रखी है, all India quota के लिए seat matrix है यहाँ पर, MD, MS, diploma, courses के लिए इसके बाद में इस परकार से state-wise bond detail दे रखी है कौन से state में bond है, कौन से में नहीं है, MD, MS के लिए ये सारी detail दे रखी है, अब इसमें stipend दे रखा है, annual fees कितनी है तो ये भी सारा इसमें सब कुछ समझाया गया है अब इसमें stipend and envelope fees, central inner city के लिए दी गई है DNB quota के लिए दी गई है, यानि कि हर एक branch के लिए इसमें सब कुछ समझाया गया है इसमें अब सभी branch के लिए इसमें cut-off दी गई है सभी category के लिए और सभी round में देखो ये cut-off इस परकार से दी गई है मैं आपको यहां पर यह समझा देता हूँ जैसे कि मालनो वर्दमान महवीर है category यहाँ open है इससे नीचे OPC EWS सभी category की open category की MD radio diagnosis में वर्दमान में first round में All India ring 13 गई थी पिछली साल का यह है second में कोई college alert नहीं third में कोई क्योंकि आगे seat vacant ही नहीं होके आई है इन colleges में तो आप ये भी idea लगा सकते हैं कि इनमें जो first में college मिल जाती है तोकी वो college मिल जाती है बाद में college नहीं मिलती है तो इस परकार से आप एक idea लगा सकते हैं आपकी rank क्या है उस rank पर जैसे कि मालनो आपकी rank 32 है तो इस rank पर यह यह college मिल सकते हैं, इससे नीचे यह college मिले हुए हैं, तो वो तो आपको मिल ही जाएंगे, इससे उपर भी यह college हैं, और आपका यह college आ रहा है, इसमें, first round में यह college मिला था, second में इतना difference रहा था, first में 132, second में 185, third और fourth stream में मिला नहीं था, क्योंकि यह top college हैं, तो आगे C team में vacant रहती नहीं है, तो इस परकार से आप एक idea लगा सकते हैं, पूरा सभी वरंचू का idea लगा सकते हैं, यह तो मैंने आपको एक MD radio की बताई है, diagnosis की, इस परकार से OBC category में भी इसी परकार से Sam दे रखा है, तो इस OBC category में भी देख सकते हैं, और इसके बाद में दूसरा जैसे radio diagnosis में diploma हैं, तो diploma में open category की कौन सी college में क्या cut off रही थी, यह सारा सब कुछ इसमें समझाया गया है, तो इससे आप एक idea लगा सकते हैं, कि आपको कौन सी branch मिल सकती है, कौन से state में मिल सकती है, कौन सी college मिल सकती है, वो पिछले साल first round में कितनी rank पर मिली थी, जो कि मालो मैंने यहाँ diploma radio diagnosis का open category का बताया है, यहाँ पर open category की यह cut off dnb quota के लिए है, यह diploma courses के लिए है, तो इस परकार से आप इसमें देख सकते हैं, एक पूरा calculation निकाल सकते हैं, एक white page पर लिख सकते हैं, आपकी मेरे को in in branch में यह college मिल सकती है, यह book आपके लिए काफी beneficiary से इसमें भी सारा समझाया गया है, first round, second round, third round, तो यह मैं आपको एक example दे रहा हूँ, बाकि इस book में बहुत कुछ है आपको, dnb quota में देखना है, आपको ओर्थों में देखना है, open category में कौन सी rank पर कौन सा college मिला हुआ है, यह book मैंने बड़ी महनत से बनाई है दोस्तों, औ एक ही जगे आपको सब कुछ मिल रहा है, कहने का मतलब आपको सारे round एक ही जगे मिल रहे है, category, एक ही category में कौन से college में क्या cut-off रही है, जैसे की diploma है, tb and chest है, इसमें है, family medicine में है, तो यह सारी की सारी cut-off दी गई है, जिससे आप एक idea लगा सकते हैं, जैसे mcs neurosurgery 6 years course है, और direct 6 years neurosurgery का इसमें open category में ही seat होती, तो यह सारा सब कुछ इसमें समझाया गया है, तो cut-off से आप एक idea लगा सकते हैं, कि आपको कौन सी college मिल सकती है, कौन सी category में, कौन से state में, कौन सी branch मिल सकती है, जिसकी fees क्या होगी, यह सारा सब कुछ समझा दिया है, जिससे आप पूरा ए दिया गया है, कि ऐसे ऐसे आपको first round में joining से free exit है, कोई नुकसान नहीं होगा, second round में आपको join करने पड़ेगी नहीं, तो security money का नुकसान है, तो इस परकार, इसमें सारा first round में क्या condition है, यह point wise मैंने सब कुछ समझा रखा है, जो आपको कहीं नहीं मिलेगा, इस book के अलावा, जो मैं UG की book लिखता था, वो student के काफी helpful रहती थी, इसी विचार काफी student का मेरे पास में ऐसे comments आ रहे थे, क्योंकि 2016 से मेरे साथ बच्चे जुडे वे हैं, तो उनका अभी MBBS complete हो गया है, वो PG के admission सर्च कर रहे हैं, तो उनके लिए यह book काफी helpful रहेगी, और उन्होंने मेर को comments लिखे, काफी बार बुलाएं कि इस परकार से आप UG की book लिख रहे हैं, इस परकार से PG की book भी publish कीजिए ताकि हमारे को फाइदा हो सके, अब इसको download करने के लिए आप इस video के description box से download कर सकते हैं, जैसे ही more उपर click करेंगे, आपको इन books का link मिल जाएगा यहां पर, जैसे dot in से भी download कर सकते हैं, जैसे ही आप इस link पर click करेंगे, तो आप download page पर पहुंच जाएंगे, तो वहां से आप इसको download कर सकते हैं, तो यह जानकारी थी इस book के बारे में, ताकि आप PG की counseling अच्छी तरह केश से करवा सकते हैं, आपको हर चीज का knowledge हो सके, कौन सी college आपको कितनी marks पर कहां पर मिल सकती है, कितनी rank पर मिल सकती है, यह सारा सारा आपको idea हो जाएगा इसमें, तो बाकी updates के साथ में आपसे फिर से मुलाकात होगी, जैसे ही counseling स्टार्ट हो जाएगी, मैं आपको inform कर दूँगा, तो मिलेंगे नई update के साथ, नए वीडियो में आपसे फिर से मैं हर साई चोपड़ा आपसे लेता हूँ, विदा जैहिन!